आज दलित शोषित मुक्ति मंच DSMM की तरफ से नत्थू प्रसाद जी और मैं राष्ट्रपति जी से मिले और उनको हम लोगों ने ज्ञापन दिया। इस ज्ञापन के माध्यम से हमने उन्हें बताया कि 2 अप्रैल के बंद के बाद किस तरह से दलित समाज के लोगों को उत्पीड़न का शिकार बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान में। हमने उनसे बताया कि ये जो बंद हुआ था इसके पीछे करोड़ों करोड़ों दलित परिवारों और जो प्रजातंत्र में विश्वास रखने वाले लोग हैं उनके दिमाग में बहुत बड़ी आशंका थी कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा किए गए निर्देश का नतीजा होगा कि एस सी एस टी के ख़िलाफ़ होने वाले अत्याचार को रोकने वाला जो कानून है वो बिल्कुल निष्प्रभावी बन जाएगा। और ये इतना ज़बरदस्त डर था और चिंता थी लोगों में कि दो तारीख को अभूतपूर्व बंद पूरे हिंदुस्तान में हुआ। इस बंद में नौ से लेकर के बारह तक दलितों की हत्या हुई, गोलियां चली और जिसमें वो मारे गए। लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ है उसमें यही सामने आ रहा है कि दलितों को न्याय तो कहीं भी नहीं मिल रहा है, बल्कि उनके ऊपर हमले बहुत ज़ोर से हो रहे हैं। तमाम इलाकों में ये देखा गया कि संघ परिवार के लोग बंदूकें लेकर के, राइफल लेकर के खुलेआम गोलियां चला रहे थे। उन्होंने हत्या भी की, लेकिन उनमें से किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया है। दलितों के अलावा किसी को चोट तक नहीं आई उस दिन, लेकिन तीन तारीख के बाद से दलितों को ही गिरफ्तार किया जा रहा है। इस समय इन चारों राज्यों में डेढ़ दो हज़ार दलित नौजवान ख़ास तौर से जो पढ़े लिखे हैं उनको जेलों में ठूंसा गया है। कुछ लोगों की ज़मानतें राजस्थान में हुई हैं, बाकी राज्यों में ज़मानत की संभावना भी इनसे छीनी जा रही है और पुलिस किसी प्रकार का रिकॉर्ड भी कोर्ट के सामने नहीं लाते हैं। इस तरह से ढाई महीने से ये लोग जेलों में हैं, इनके ऊपर संगीन दफ़ाएँ हैं और इनके अलावा हज़ारों लोगों को धमकियां दी जा रही हैं कि जो हर एफआईआर में अन्य और अज्ञात के ख़िलाफ़ मुकदमे लिखे गए हैं उनके अंतर्गत इनको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एक आतंक का माहौल दलित गांव में और दलित बस्तियों में बहुत बुरी तरह से व्याप्त है। हम लोगों ने राष्ट्रपति जी से निवेदन किया कि वो इन मामलों की जांच करवाएं और ये जो झूठे मुकदमे हैं इनको वापस करवाने के लिए, जो लोग बंद हैं उनको छुड़वाने के लिए, जो लोग मारे गए हैं उनको मुआवजा और न्याय दिलवाने के लिए अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल किए करें। हमने उनसे ये भी कहा कि उत्तर प्रदेश में तो अति हो रही है और नाबालिग दलित लड़कों को जेलों में, आम जेलों में बंद करके रखा गया है। उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा इसके बारे में कल्पना करना भी बहुत मुश्किल है। इन बातों के अलावा Bhima Koregaon पहली जनवरी को इस उत्सव को मनाया जाता है। उसके बाद महाराष्ट्र में जो दलितों पर हमले हुए और उसके बाद जो प्रमुख आरोपी थे वो किस तरह से खुलेआम घूम रहे हैं, सरकार उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं कर रही है और जो पीड़ित पक्ष है उसको तो न्याय मिला नहीं। अब हाल में पांच ऐसे लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है जो पीड़ित दलितों की मदद कर रहे थे। इन पांचों के ऊपर बहुत संगीन दफाएं लगाई गई हैं। देशद्रोह और माओवादी बनने होने का आरोप उन पर लगाया गया है और उनको भी बिल्कुल नज़रअंदाज करके जेलों में डाल दिया गया है। तो ये भी एक घोर अन्याय का उदाहरण है। राष्ट्रपति जी ने हमारी तमाम बातों को बहुत धैर्यपूर्वक सुना और उन्होंने एक बार नहीं दो बार हमें आश्वासन दिया कि वो एग्जामिन करवाएंगे, जांच करवाएंगे पूरे मामले की और जो भी उनसे हो सकता है उसको ज़रूर करेंगे।